So hello guys and welcome back to the channel. So guys जैसा कि तुम्हारे को पता था हम लास्ट टाइम इस जगह पे आए थे। सो बेसिकली ये हमारा एक अलायंस ग्रुप था एंड इन पे भाई ज़ॉम्बीज़ ने अटैक कर दिया था एंड हमने इनकी हेल्प की थी ताकि भाई हमारा बॉन्ड और स्ट्रांग हो सके। एंड लास्ट टाइम जो इसका ग्रुप लीडर है जिसका नाम नेल्सन है, उसने मुझे बताया था कि ये लोग थोड़ा और एक्सपेंड करना चाहते हैं अपनी जगह को, तो भाई वहाँ पे भी मुझे जाना है और इनकी हेल्प करनी है। तो आज हम भाई वहीं पे जाने वाले हैं। तो भाई फटाफट से चलते हैं बिना किसी देरी के एंड देखते हैं भाई उस जगह पे क्या है जो ये एक्सपेंड करना चाहते हैं। तो भाई यहाँ से चलना था मुझे इधर को। तो सो बेसिकली एक बस स्टॉप जैसा है, तो क्योंकि ये भाई मैप इसमें बहुत बड़े हैं तो तुम इस जगह पे फास्ट ट्रैवल भी कर सकते हो और अपनी व्हीकल लेके भी वहाँ पे जा सकते हो। तो ये भाई 200 या 400 कितना 200 मीटर है यार ये। तो भाई यहाँ पे तो मैं अपनी व्हीकल लेके जाने वाला हूँ। तो देखते हैं भाई अपने पास व्हीकल कौन सी है एंड ऑफ कोर्स अपने पास अभी बाइक ही है। एंड भाई यहाँ देखो यार लैम्बो लुम्बो पता नहीं क्या क्या गाड़ियाँ हैं यहाँ पे। तो चलो ये अपनी किस्मत में नहीं है अभी। तो फिलहाल अभी तो हमारे पास ये बाइक है, तो उसी बाइक से चलते हैं वहाँ पे, क्योंकि यार फास्ट ट्रैवल करके क्या फ़ायदा जाके, थोड़ा एक्सप्लोर भी करेंगे रास्ते में अगर कुछ दिख जाए। वैसे 200 मीटर है, क्या ही एक्सप्लोर होगा। तो फटाफट से चलते हैं इस बाइक में बैठ के। एंड भाई भाई आवाज़ देखो यार बाइक की, बिल्कुल बुलेट है अपने पास। भाई मुझे तो यार ऐसे चलाने में ज़्यादा मज़ा आ रहा है। ओके ओ तो फाइनली हम पहुंच ही गए यार, ये ज़्यादा दूर नहीं था। तो इस जगह पे हमें एक्सपेंड करना था। ओके चलो भाई अब अंदर चल के देखते हैं क्या है। पहले यार मैं शॉटगन रिलोड करूं, पता लगे अंदर भाई पचास साठ ज़ॉम्बी बैठे हैं अटैक करने के लिए। एंड इस जगह का नाम क्या है ये? एस्टेट मैनेजमेंट। ओके कोई बात नहीं। तो फटाफट से यार गेट खोलो एंड देखते हैं। अरे अंदर मुझे कुछ दिख रहा है। अभी ये क्या जगह है, खंडर जैसी जगह। ओके चलो इससे पूछते। अरे ये शहरी हमारा वेट कर रही है यार पहले ही इधर। चलो इससे पूछते हैं कि क्या सीन है भाई इस जगह का। ओके भाई शहरी बता, तू ही बता सकती है।
Looks like Redwood Outpost 1.
ओके गाइस तो शहरी ने मुझे यार ये कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क बेंच दिया है, ठीक है। एंड ये कुछ वुड भी दिए हैं इसने मुझे कि ये वुड भी उठाओ। तो बेसिकली मुझे यार इसने ये बताया कि ये जगह है ना जो आज से मेरी होने वाली है एंड मुझे यहाँ पे बिल्ड करके रहना भी होगा एंड इस जगह को मेंटेन भी करना होगा। तो भाई फटाफट से ये पहले मैं वर्क बेंच लगा लेता हूँ इधर। एंड ये काफ़ी काम की चीज़ है गाइस। इस वर्क बेंच की हेल्प से भाई मैं वॉल बना सकता हूँ, विंडोज़ बना सकता हूँ, डोर बना सकता हूँ, कैबिनेट बना सकता हूँ, मतलब बहुत सारे चीज़ें एंड अपने हिसाब से ये घर को मॉडिफाई कर सकता हूँ। तो यार अभी तो मैं फटाफट से वॉल बना लेता हूँ पहले, ताकि यार ज़ॉम्बी अंदर ना आए, क्योंकि ये हर तरफ से खुला ही है। एंड यहाँ पे बेड लगा है यार पहले से ही मेरे लिए। ओके तो भाई ये जगह अब अपनी हो गई है, बस एक वॉल रही है इधर, इसको भी लगा देता हूँ फटाफट से। ओके तो भाई फाइनली अब यार ये थोड़ा घर जैसा लग रहा है। एंड अब एक कैबिनेट बना लेता हूँ मैं, जिसमें भाई मैं अपना सामान स्टोर कर सकूँ, क्योंकि भाई हमारे पास यार बहुत सामान मिलता रहता है एंड वो हमारी इन्वेंट्री में पड़ा रहता है। तो यार फटाफट से इसमें मैं आधा सामान डाल लूँगा अपना। ये देखो एमओ बॉक्स तो भाई मेरे पास तीन चार पड़े हैं। तो ओके एंड एक डोर भी लगा लेता हूँ इस जगह पे। सो गाइस यार अभी अभी मेरी इस शहरी से बात हुई है एंड इसने बताया इस जगह पे मेरे को एक ट्री हाउस भी मिल रहा है। तो यार चलो फटाफट से इससे चलते हैं एंड देखते हैं। एंड यार ये पहले बता लेती, मैं इतना मेहनत नहीं करता यार नीचे। बट खैर हाँ इसमें डोर नहीं है तो शायद ज़ॉम्बी इसमें ऊपर तक चढ़ के आ जाते होंगे, तो इसलिए मुझे घर में रहना ज़्यादा सेफ है। एंड यहाँ से भाई मेरा घर भी दिखता है, तो काफ़ी अच्छा ट्री हाउस है यार। एंड यहाँ पे ये अरे शहरी हम मेरे से ऊपर पहुँच गई पहले, फटाफट से इससे बात करते हैं। ओके तो भाई लड़की डिमांडिंग हो रही है, इसने कहा है मुझे तुम पहले फूड पका के दो।
So this
ओके तो फटाफट से यार इसको फूड पका के देते हैं। भाई मुझे कुछ नहीं आता पकाना अभी इसमें, तो जो इसने इंग्रेडिएंट मुझको दिए हैं मैं फटाफट से बना के दे दूंगा। भाई अच्छा लगा तो ठीक, नहीं तो क्या है, खाना तो पड़ेगा ही इसे भी।
Than Cain and Roman combined.
तो ओके तो फाइनली बट नहीं गाइस इसे पसंद आया, इसने कहा काफ़ी अच्छा फूड है। एंड अब बस गाइस हम ये बातें कर रहे थे एंड भाई तभी रात हो चुकी है काफ़ी। एंड अब इसने कहा है कि भाई एक बंदे को गार्ड पे रहना पड़ेगा एंड दूसरा स्लीप करेगा तब तक, क्योंकि भाई ज़ॉम्बी का यहाँ पे खतरा है एंड यहाँ पे डोर वोर नहीं है। तो भाई पहले सोने की बारी मेरी है, तो फटाफट से यार तीन घंटे की स्लीप मैं ले लेता हूँ, ठीक है, कि उसके बाद फिर मुझे इसकी हेल्प करने जाना है।
Time to take over for Sherry.
ओके तो गाइज मेरे तीन घंटे की स्लीप हो चुकी है एंड अब देखते हैं भाई शायरी कर क्या रही है, कहीं सो तो नहीं रही है भाई और मेरे को सुला के। चलो देखते हैं। वो नहीं यार गार्ड दे रही है बिल्कुल। ओके तो गाइज जब मैं यहाँ पे पहुंचा ना यार, ये शायरी इतना अच्छा गाना गा रही थी कि मैं थोड़ी देर के लिए भाई खो गया था, लेकिन मैं यहाँ बजा नहीं सकता क्योंकि भाई कॉपीराइट भी आ सकता है, तो कुछ नहीं पता।
I wake you up? Sorry. I have a habit of singing when I'm on guard duty, especially when I'm in a bad mood.
तो बस मैं इससे बात करता हूँ एंड भाई जब मैं इससे बात करता हूँ भाई मुझको इसके कैरेक्टर के बारे में और पता लगता है।
Did you know that now I, I hope that one day I can heal everyone with music again.
एंड ये सब बातें करते करते भाई सुबह हो जाती है।
I'm sure.
एंड फाइनली अब मुझे एक और टास्क दिया गया है, तो फटाफट वहाँ चलते हैं, ठीक है। इससे अब मैं नेक्स्ट असाइनमेंट ले लेता हूँ अपना, ठीक है। तो यहाँ का ये पूरा हो चुका है बेसिकली, आज से बस मैं यहाँ पे रहने वाला हूँ
Good morning.
A new weapon with these materials.
एंड मुझे इस जगह की देख रेख करनी है। तो अब इस शहरी ने मुझे यार ये दो वर्क बेंच दिए हैं, तो एक तो है जिससे हम वेपन बना सकते हैं, दूसरा वर्क बेंच ये है जिससे हम अपने टूल को रिपेयर कर सकते हैं। तो इसने कहा है कि अभी मुझे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन पे जाना है, तो उसके लिए मुझे एक वेपन बना लेना चाहिए अच्छे वाला। तो जैसे ही मैं इसको खोलता हूँ भाई अंदर मेरे को बैरल दिखती है। भाई सबसे पहले भाई यही बनाने वाला हूँ, क्योंकि यार शॉटगन ना बहुत टाइम ले रही थी पहले भी रिलोड रिलोड करने में, तो भाई बैरल से तो मैं भाई एकदम मार दूंगा सब बंदों को। तो फटाफट से यार इसी को क्राफ्ट करते हैं। एंड ये देखो बैरल तैयार हो गई है। एंड यार मेरे पास एमओ बॉक्स तो पड़ा ही है, फटाफट से इसको रिलोड भी कर लेते हैं। एंड भाई मैं तो भाई इसको टेस्ट करने के लिए बहुत तैयार हूँ। रुको इस पे करूँ क्या, शहरी को मारूं?
पर I am sure मेरे को पता है इसको लगेगी नहीं, बट भाई चल तो काफ़ी अच्छी रही है। ओके तो यार बस फटाफट से अब इससे पूछ लेते हैं अपना टास्क क्या है।
The clock is ticking. We need to.
Okay guys, सो इसने मुझे बताया तो बेसिकली जहाँ से हम आए थे, जहाँ पे नेल्सन है, तो उन पे फिर से ज़ॉम्बीज़ ने अटैक कर दिया है एंड अब मुझे उनकी हेल्प करने फिर से जाना होगा। तो भाई मैं फटाफट से बाइक पे आ गया एंड ये क्लोज ही है तो मैं फिर इसलिए बाइक पे आ गया फटाफट से। एंड देखते हैं भाई इस बार कौन से ज़ॉम्बीज़ ने इन पे अटैक किया है। भाई इन पे भी ज़ॉम्बीज़ का अटैक होता ही रहता है। एंड वो भाई इस बार तो काफ़ी अंदर आ गए भाई ये लोग। ओके एंड भाई इस बंदे के पास तो एकेएम है। अब फटाफट यार इसकी हेल्प करते हैं फटाफट जाके। एंड रात भी हो गई है। चल भाई, ओ भाई बैरल क्या ही अच्छी है भाई। ये ज़ॉम्बीज तो कुछ भी नहीं है इसके आगे भाई। चल निकल, रुक आजा, तू भी निकल, तू भी निकल, तू भी निकल। अबे भाई बच्चों का खेल हो गया अब तो मेरे यार ज़ॉम्बी मारना ही इस गन की वजह से। तो यार फटाफट से जगह क्लियर करते हैं। एंड यस, जितना मैं इनकी हेल्प करूंगा उतना हमारा बॉन्ड स्ट्रांग होगा, तो बस वो भी फ़ायदे मैंने। एंड भाई काफ़ी आसानी से मैंने यार अपनी बैरल से खाली कर दिया ये जगह। अब देखते हैं ये क्या है। ओके ओ ओके भाई कुछ तो अजीब होने वाला है, कोई तो अजीब सा ज़ॉम्बी आने वाला है पक्का। बस डराए नहीं मुझे, प्लीज़ डराइयो मत। पता लगा ज़मीन फाड़ के निकल रहा है कुछ। ओह अबे ये डॉग जैसा तो नहीं है, ये कोई डॉग वाला ज़ॉम्बी होगा पक्का। और अबे पीछे देख, पीछे। अबे ये क्या है? अबे अबे ये अबे ये है क्या? अबे हट, पहले तो मैं इससे दूर जाता हूँ थोड़ा। अरे भाई ये कुछ तो कर रहा है भाई जिससे मेरे को बहुत डैमेज पड़ रहा है। रुको स्टेयर्स पे चढ़ता हूँ। अबे ये ऊपर भी आ गया, अब तो मुझे मारना ही पड़ेगा इसको यहाँ पे। ओह शुक्र है भाई मेरे पास ये बैरल थी, फटाफट मर गया इससे। एंड ये क्या लिजार्ड जैसा ज़ॉम्बी था यार। एंड जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा हूँ ना भाई, इसमें ज़ॉम्बीज भी अलग अलग तरह के आ रहे हैं मेरे को। एंड भाई शुक्र है इसकी पावर थोड़ी कम थी इसलिए जल्दी मर गया। ओके तो फाइनली ये सब मैं मार दिए। अब भाई यहाँ के लीडर से बात कर लेते हैं, नेल्सन से, कि वो क्या कहता है। ओके भाई नेल्सन।
Good thing you were here.
Okay guys, तो मेरी फाइनली नेल्सन से इससे बात हुई एंड ये काफ़ी खुश है कि मैंने इनकी हेल्प की। एंड एक और खुशखबरी है कि ये अलायंस में रहने के लिए तैयार है, तो जो कि मेरे रेवंस ग्रुप है, जो मेरा मेन ग्रुप है, उसके लिए बहुत ही अच्छी बात है। तो फटाफट से अब ये न्यूज़ मेरे को वापस जाके पहुंचानी है। तो इस बार मैं फास्ट ट्रेवल करने वाला हूं क्योंकि यार ये मैप काफ़ी बड़ा है एंड काफ़ी दूर दूर जाना होता है। तो इस बार मैं फास्ट ट्रेवल करके फटाफट जाता हूँ। एंड ये अच्छा, अरे फास्ट ट्रेवल, अच्छा ऐसे होगा ये फास्ट ट्रेवल, मुझे नहीं पता था। ओके तो फाइनली यार मैं अपने इधर पहुंच चुका हूँ एंड अब मुझे उस बंदे से मिलना है जो हैट वाला बंदा नहीं मिला था मुझे, क्या नाम था उसका, मैं नाम भूल गया यार उसका। ठीक है उस बंदे से मिलना है। एंड उससे पहले यार मैं बॉडी देख लेता हूँ, मेरे हंगर बढ़ रहा है एंड हेल्थ भी मेरी कम है। चलो ये सब बाद में देखते हैं, पहले उसको यार गुड न्यूज़ तो दूं कि वो बंदा अलायंस में रहने के लिए तैयार है। ओके तो भाई अच्छा इसका नाम केन है।
Kane. Nelson.
तो फाइनली मैंने इसको बताया एंड भाई ये भी मुझसे बहुत खुश है एंड इसने मुझे कहा कि मुझे ये एक और इम्पोर्टेंट टास्क देने वाला है एंड ये सुन के मुझे बहुत खुशी हुई गाइस, क्योंकि यार ये मुझे अब अपना पार्ट समझने लगे हैं एंड मेरी वजह से इनका एक और ग्रुप बन गया, तो मुझे काफ़ी खुशी हुई। एंड इसने जो मुझे एक और इम्पोर्टेंट टास्क दिया है वो जाएंगे हम नेक्स्ट एपिसोड में एंड देखेंगे, एंड वो काफ़ी खतरनाक टास्क लग रहा है मेरे को। सो भाई अगर तुम भी जानना चाहते हो वो टास्क क्या है तो make sure to like and subscribe this channel. So bye bye.